अस्सलाम उलेकुम तो ये बिमारी खासने, छींकने, धूकने, हसने या बात करने से दूसरों को लग सकती है टीबी के जरसीम अमूमन फेपड़ों पर असर अंदास होते हैं सीने से निकले बलगम से पता लगाया जाता है क्या आपको टीबी है या नहीं लहाज़ जरूरी है कि आप खास कर सीने के बलगम का नमूना दें ये बलगम का नमूना है जो कि अमूमन गाड़ा होता है और देखने में पीला, जर्द या हरा हो सकता है लेकिन अगर बलगम में खून आ रहा हो तो इसका रंग, कथई या लाल हो सकता है ये बलगम नहीं है, ये थूख है जो के मूँ में होता है और देखने में साफ पानी जैसा नजर आता है TB की तश्खीस के लिए हमें मूँ से निकले थूख की नहीं बलके सीने से निकले गाड़े बलगम की जरूरत है हम आपको बहतर बलगम निकालने का तरीका समझाते हैं, गोर से सुनिए और देखिए सबसे पहले इस बात का दिहान रखें कि आपके आसपास लोग मौजूद ना हो खुली फिजा का इंतिखाब सबसे बहतर है, वरना किसी ऐसे कमरे में जाए जहां खिड़की हो ताके टीबी के जारसीम किसी और को मुंतकिल ना हो अगर आपके मूँ में कोई खाने की चीज है, तो बलगम देने से पहले अच्छी तरह कुली कर लें बलगम निकालने के लिए पहले अराम से खड़े हो और तीन बार लंबी-लंबी सांसे लें अब एक गहरा सांस लेके जोर से खासें, ताके सीने से बलगम निकल सके बलगम को डब्बे में थूग दें, दिहान रहे कि बलगम डब्बे से बाहर ना लगे बलगम इतना होना चाहिए कि डब्बे की तह तक फैल जाए अगर पहली दफ़ा में बलगम कम या फिर ना निकले तो दुबारा कोशिश करें जब काफी बलगम डब्बे में जमा हो जाए, तो ढखना अच्छी तरह बंद कर दें और फौरी तौर पर टेस्ट के लिए जमा करवा दें मुम्किन है कई बार कोशिश करने के बावजूद आप बलगम ना निकाल पाएं ऐसी सूरत में घर जाकर दुबारा कोशिश करें नींद के दोरान बलगम फेपड़ों में जमा हो जाता है इसलिए उठने के फौरण बाथ कोशिश करें भाब लेने से भी बलगम निकालने में आसानी होती है आप जहां भी हों बलगम निकालने का तरीका एक ही है आराम करें और तीन बार गहरी सांसे लेकर जोर से खासें जब काफी बलगम डबे में जमा हो जाए तो ढखना अच्छी तरह बंद कर दें कोशिश करें कि बलगम का नमूना उसी दिन जमा करवा दें अगर आपके मजीद कुछ सवालात हों तो आप हेल्थ वरकर से रुजू कर सकते हैं याद रखें कि अगर आपको टीबी नहीं है तो भी आप दूसरों की मदद कर सकते हैं अगर आप किसी को जानते हों जिसे काफी अर्से से खासी की शिकायत हो तो आप इन्हें टीबी के टेस्ट का मश्वरा दे सकते हैं आपके तावन का शुक्रिया आपके तावन का शुक्रिया